नमस्कार, capital TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। ब्रेकिंग नाउ में बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट से अरविंद केजरीवाल पंजाब सरकार को बड़ा झटका लगा है। पराली जलाने को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने जमकर फटकार लगाई है। वहीं एक और बड़ी खबर पटना के MP MLA court से सामने आ रही है, जहां अरविंद केजरीवाल को पेशी के लिए समन जारी किया गया है। दरअसल अरविंद केजरीवाल ने अपने एक सोशल मीडिया पोस्ट के जरिए पीएम मोदी को अनपढ़ कहा था, जिस मामले को लेकर अरविंद केजरीवाल को ये नोटिस जारी किया गया है और 16 नवंबर को पेशी के लिए बुलाया गया है। दरअसल ये मामला तो बहुत पुराना है, पेशी के लिए अरविंद केजरीवाल को पहले भी बुलाया गया था, लेकिन अरविंद केजरीवाल पेश नहीं हुए थे। लेकिन इस मामले की गंभीरता से ये समझ में आ सकता है कि अरविंद केजरीवाल को अब कहा गया है कि आपकी पेशी अनिवार्य है, मतलब 16 तारीख को अरविंद केजरीवाल को पटना में पेश होना होगा। तो कैसे इस पूरे मामले को लेकर अरविंद केजरीवाल फंस गए हैं, बताएंगे आपको, और सुप्रीम कोर्ट से कैसे लगी फटकार उस पर भी अपडेट देंगे। मेरे साथ जुड़े हैं capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. पहले आपसे ये समझ लेते हैं कि अरविंद केजरीवाल को ये जो पेशी का नोटिस भेजा गया है, क्या कुछ है ये पूरा मामला?
देखिए, सिर्फ 16 नवंबर को उनको पहुंचना ही नहीं है, कोर्ट ने पुलिस कमिश्नर को यह आदेश दिया है कि घसीट के लाओ उसको। ये पिछली सुनवाई में भी नहीं आया। इनको लग रहा है कि अभिषेक मनु सिंघवी को खड़ा कर देंगे तो हर जगह से ये बच जाएंगे। अभी एक और प्रधानमंत्री के डिग्री वाले मामले में कल ही सुप्रीम कोर्ट में फजीयत हुई है, उसकी भी मैं आपको डिटेल दूंगा। ये दरअसल उस कहानी का नतीजा है, वो एक अनपढ़ राजा की कहानी जो सुनाता था।
चौथी पास,
चौथी पास एक अनपढ़ राजा किस तरीके से देश के लिए खतरा हो सकता है, उसकी कहानी ये सुनाता था। दिक्कत क्या हुआ कि ये सारी कहानी तो इसने सुनाई कहां, असेंबली के अंदर, ये जानते हुए कि ये मामला मानहानि का नहीं बनेगा। इसकी शैतानी समझिए, ये जिनको भी अगर गाली देना होता है, कुछ भी कहना होता है, कुछ भी आरोप लगाना होता है अनर्गल, बिना प्रूफ बिना कुछ के, तो ये असेंबली को बुला लेता है, मीडिया वालों को कह देता है लाइव दिखाओ। देश भर में इतनी सारी असेंबलीज है, कहीं किसी की लाइव लाइव टेलीकास्ट जो है नेशनल मीडिया नहीं दिखाता, लेकिन माल का कमाल है, एडवर्टीजमेंट का कमाल है, तो इसके असेंबली को बाकायदा मीडिया में दिखाया जाता है महान बनाने के लिए, और उसमें ये कहानियां सुनाता है। लेकिन गड़बड़ ये हो गई कि जब ये सारी चीजें हुई, कोई रिस्पॉन्स नहीं आया, इसने प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी कह दिया अब अनपढ़ की बात आपने कह दी सार्वजनिक जगह पे, तो फिर एक वकील साहब पटना में चले गए, उन्होंने
और सोशल मीडिया में भी कई सारे पोस्ट किए,
पोस्ट किए, आप आ गए, उसके बाहर आप दायरे में आ गए। आप मतलब जो असेंबली के अंदर भाषण देने के लिए आपको जो छूट मिली हुई है, वो छूट आपके हाथ से जैसे ही आपने गलती की, वो बाहर आया मामला पब्लिक डोमेन में, तो एक भाई साहब चले गए पटना में अदालत में कि भाई आप जो है एक देश के प्रधानमंत्री, चुने हुए प्रधानमंत्री के ऊपर व्यक्तिगत आरोप लगा करके आप पॉलिटिकली क्रिटिसिज्म करें, लेकिन इस तरीके से आप किसी को अनपढ़ कह देंगे तो उससे मामला ये होता है कि एक तो आपने प्रधानमंत्री की बेइज्जती की और उसके साथ-साथ जो उनके समर्थक हैं उनको भी आपने ठेस पहुंचाया, इसलिए केस हुआ है। और जब केस हुआ, इनको बुलाया गया, ये नहीं गए, तो ये MP MLA का कोर्ट का केस है, तो जज साहब आज भड़क गए। उन्होंने कहा भाई ये क्यों आता क्यों नहीं है, ये बड़ा लाइटली ले रहा है कानून को। तो कमिश्नर साहब को बुलाया गया और ये कहा गया भाई वो यहाँ पे कोर्ट के अंदर हाजिर होगा, तो अब 16 नवंबर को हाजिर होना है। लेकिन इसके पीछे की राजनीति को भी समझना जरूरी है। ये केजरीवाल 2024 के चुनाव से पहले वो एक नैरेटिव क्रिएट करना चाह रहा था, जैसे राहुल गांधी एक नैरेटिव क्रिएट करना चाहते हैं कि प्रधानमंत्री मोदी जो है अपने दोस्तों के लिए सरकार चला रहे हैं, अडानी अंबानी चलाते हैं, है ना, यहाँ गरीबों के लिए सुनवाई नहीं है, ये, ये अमीरों की सरकार है, सूट बूट की सरकार है। ये नैरेटिव केजरीवाल का नैरेटिव, वो भी प्रधानमंत्री बनना चाहता है ना, हालांकि अब पता नहीं मुख्यमंत्री फिर से बन पाएगा कि नहीं बन पाएगा, लेकिन ये जो नैरेटिव क्रिएट कर रहा था कि प्रधानमंत्री को अटैक करो कि भाई ये पढ़ा लिखा आदमी नहीं है,
डिग्री पे भी इस तभी सवाल खड़े किए,
इसलिए डिग्री के ऊपर भी सवाल और उनको लेकर के भाई ये अनपढ़ गंवार आदमी है। अच्छा, बहुत अच्छी बात है, आपने कर दिया, तो एक तो आपने उधर भी गड़बड़ कर दी जिसकी वजह से कल सुप्रीम कोर्ट तक मामला आया। हुआ ये कि उनको कहा गया कि भाई डिग्री दिखाओ, डिग्री जो है बाकायदा दिखा दिया गया, दिखा दिया गया, वेबसाइट पे डाल दिया गया। इन्होंने कहा कि नहीं हमें दो, तो उनको कहा गया कि भाई ये किसी का पर्सनल, अ, सर्टिफिकेट है, वो हम सार्वजनिक क्यों करेंगे। तो फिर आरटीआई डाल करके फिर उसके बाद ये मामला हाईकोर्ट में गया और उसके बाद इसने ये गलती कर दी कि गुजरात यूनिवर्सिटी के खिलाफ इसने बयान दे दिया कि भाई गुजरात यूनिवर्सिटी क्या छिपा रही है। आपने गुजरात यूनिवर्सिटी के, आप इतने अंधे हो गए हो मोदी की घृणा में कि आपने गुजरात यूनिवर्सिटी में पढ़ने वाले तमाम लोगों के सर्टिफिकेट के ऊपर ही सवाल खड़ा कर दिया। आपने ऐसा कर दिया कि ग-, ब-, गुजरात यूनिवर्सिटी का जो सर्टिफिकेट जो है वो फेक सर्टिफिकेट होता है। ये और संजय सिंह तो मामला वहां हाईकोर्ट में गया, इन्होंने कहा कि नहीं हमारा मकसद ये नहीं था, ये नहीं कहने का मकसद था, हम हम माफी मांगते हैं। वो सुप्रीम कोर्ट में आकर के कल इन्होंने कहा,
सुप्रीम कोर्ट में तो माफी मांग ली, लेकिन इस पूरे मामले में क्या होगा? क्योंकि MP MLA court में सुनवाई चल रही है, दिल्ली पुलिस कमिश्नर को भी आदेश दिया गया है कि आप पेशी के लिए लेकर आए। सोलह तारीख को क्या जाएंगे केजरीवाल?
देखिए इनको तो जाना पड़ेगा अब, क्योंकि मसला जो है कोर्ट का है। जब कोर्ट ने कह दिया ये अनिवार्य है, देखिए ये गिरगिट है, रंग बदलने में माहिर है। केजरीवाल इन दोनों ही केस में ये कह देगा जाकर के सीधे की माफी मांग दो। जैसे सुप्रीम कोर्ट में अभिषेक मनु सिंघवी ने कह दिया कि भाई हमें माफ कर दीजिए, हमारा ये इंटेंशन नहीं था, हम माफी मांगने के लिए तैयार हैं, तो अगली सुनवाई होगी तो माफीनामा लेकर के जाएंगे। जैसे राहुल गांधी ने झूठ बोला था रफाल के ऊपर, तो फिर उन्होंने माफी मांगी वहां जाकर के। अब इनका तो पुराना चरित्र रहा है, जिस किसी के ऊपर आरोप लगाया उसके खिलाफ जाकर के किसी ने भी क्रिमिनल डिफेमेशन किया, क्रिमिनल डिफेमेशन से डर लगता है इनको कि भाई जेल जाना पड़ जाएगा, और उस वजह से ये हर जगह, चाहे वो जेटली साहब हो, कपिल सिब्बल हो, गडकरी हो, लंबी लिस्ट हो, मजीठिया हो, हर कोई जिस किसी ने भी कोर्ट का दरवाजा खटखटाया ये उसके पैर में जाकर के नाक रगड़ के इसने माफी मांगी। तो इस दोनों ही केस में अंत तो गत्वा यही होगा कि ये आदमी माफी मांग करके अपना निकल लेगा।
लेकिन हालांकि आज सुप्रीम कोर्ट में भी पंजाब सरकार को फटकार लगी है पराली जलाने को लेकर।
देखिए पराली जलाने को लेकर के क्या है, हरियाणा में एक्शन हो रहा है, पंजाब में कोई एक्शन नहीं हो रहा है। क्यों एक्शन नहीं हो रहा है? क्योंकि इन्हीं लोगों की वजह से तो तुम चुनाव जीते थे और ये लग रहा है, हालांकि आप पंजाब में आम आदमी पार्टी की सरकार आने वाली नहीं है, बहुत नाराजगी है, बहुत गुस्सा है, लेकिन आपने वहां पे खुली छूट दे रखी है। और मैं तो सवेरे देख रहा था दिल्ली के अंदर वो जजेस जो आते हैं तो मानसिंह रोड से आते हैं, वो शाहजहां रोड से आते हैं, उधर ही सुप्रीम कोर्ट के जजेस का घर है। तो वो सवेरे से आज मैं देख रहा था कि वहां जो छिड़काव चल रहा है। अरे भाई गंदगी एनडीएमसी इलाके में नहीं है, आपको आनंद विहार में, करोल बाग में, जहां भीड़ है, जहां गंदगी है, जहां धूल है, वहां आपको छिड़काव करना चाहिए। बस वो आप देखिए कितना शातिर दिमाग है इन लोगों का कि जज साहब की गाड़ी गुजरेगी सुप्रीम कोर्ट जाते वक्त तो उनकी नजर पड़ेगी कि भाई यहाँ पे काम हो रहा है। लेकिन जज साहब ने क्या कहा, छूटते ही कहा कि तुम लोग यहाँ पे तमाशा करना बंद करो, तुम लोग सिर्फ दिखावे का काम कर रहे हो और इसके ऊपर जरा सा भी सीरियस नहीं हो। लेकिन कोई पहली बार तो ये हो नहीं रहा।
पहली बार तो डांट पड़ नहीं रही। ये वो पूर्वांचल में एक वर्ड है थेथर, वो कहते हैं ब्लंट, जिसके ऊपर कोई भी असर नहीं होता है।
हर बार का ड्रामा।
उसको अगर आप कायदे से समझें तो गेंडे की चमड़ी है इन लोगों की। जितनी भी डांट पड़ जाए, गाली पड़ जाए, सुप्रीम कोर्ट से फटकार पड़ जाए, लताड़ पड़ जाए, कोई असर ही नहीं पड़ता इनको। तो ये जो पूरा जो भट्टी बन गया है पूरा दिल्ली, देखिए आज पोल्यूशन लेवल कहां से कहां चला गया, और सारे रिपोर्ट्स ये कह रहे हैं कि पराली पंजाब में जल रहा है, आप वहां कोई एक्शन नहीं ले रहे हो, और वहां सुप्रीम कोर्ट में भोले बालक की तरह चेहरा झुका करके गाली सुन के ये बाहर आ जाता है। दिल्ली की जनता मरती रहे मरे, लेकिन इनको सिर्फ राजनीति चमकानी है और कुछ नहीं करना है। तो ये दिल्ली के दिल्ली के लोगों की अपनी कहानी है। भाई देखिए, मैं एक बात साफ कहूंगा, जैसी सरकार आप चुनोगे, जैसे नेता को आप समर्थन दोगे, वैसी ही सरकार मिलेगी, वैसा ही प्रशासन मिलेगा, वैसी ही गंदगी मिलेगी या सफाई मिलेगी। ये तो दिल्ली की जनता के ऊपर ये इनका चॉइस है कि दो दो बार, तीन तीन बार आपने जो है केजरीवाल को जिताया, तो आप केजरीवाल को जिताओगे तो ये सोचोगे भाई पोल्यूशन, सफाई, सड़कें अच्छी हो जाए, व्यवस्थाएं ठीक हो जाए, ये तो होने वाला बिल्कुल नहीं है।
धन्यवाद सर अपडेट के लिए। तो वाकई में ये कोई पहली बार नहीं है, हर साल हम देखते हैं कि दिल्ली में पोल्यूशन को लेकर अरविंद केजरीवाल पर कई तरह के सवाल उठते हैं, लेकिन अब तक कोई काम नहीं हुआ है। सुप्रीम कोर्ट में आज पराली जलाने को लेकर सुनवाई तो हुई, लेकिन हर बार की तरह इस बार भी सुप्रीम कोर्ट ने पंजाब की सरकार को जमकर लताड़ा है। लेकिन बड़ी खबर बिहार से सामने आई है, जहां बिहार के एमपी एमएलए कोर्ट की तरफ से अरविंद केजरीवाल को पेशी का नोटिस जारी किया गया है। दरअसल अरविंद केजरीवाल ने पीएम मोदी को अनपढ़ कहा था, सोशल मीडिया पर पोस्ट भी किया था, कई रैली में भी कहा था, जिसको लेकर अब बिहार के एमपी एमएलए कोर्ट ने अरविंद केजरीवाल को नोटिस जारी कर 16 नवंबर को पेशी के लिए कहा है। इस बड़ी खबर में मेरे साथ फिलहाल इतना ही। कैमरा पर्सन रवि के साथ मैं पूजा, capital TV.